नमस्कार, आज हम बनाएँगे एक इवनिंग स्नैक, जिसका हमने बनाया है आलू और ब्रेड से। यहाँ पे मैंने ब्रेड की पाँच स्लाइस ली है और इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल दिया है छः से सात टेबलस्पून, ताकि हमारी जो ब्रेड है वो सॉफ्ट हो जाए और अच्छे से मैश हो जाए। हमने इसका एक डो तैयार कर लिया स्मूथ सा। अब हम इसके ऊपर क्या करेंगे, दो उबले हुए आलू डालेंगे और उन्हें भी अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि कोई भी गुठली ना रहे, अच्छे से मैश हो जाए। फिर हम इसके ऊपर डालेंगे कुछ वेजीज जो आपको अपनी पसंद के भी आप डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने प्याज, शिमला मिर्च, हरी मिर्च और कुछ धनिया के कटे हुए पत्ते डाले हैं और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इनके ऊपर थोड़े से मसाले डालेंगे, जैसे कि नमक स्वाद अनुसार, जो भी जितना भी आपको पसंद हो, pizza seasoning, chilli flakes, chaat masala, काली मिर्च और थोड़े से लिए हैं सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल से बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। इन सबको आप अच्छे से मिक्स कर लें और एक डो तैयार कर लें। फिर एक प्लेट लें, उसे घी से ग्रीस कर लें और इस मिक्सचर को उसके ऊपर डाल दें और अच्छे से फैला लें, एक राउंड शेप दे दें। इसे थोड़ा सा मोटा ही रखें और इसके ऊपर सफ़ेद तिल डाल के इन सफ़ेद तिल को भी अच्छे से प्रेस कर लें ताकि जब हम फ्राई करें तो ये तिल ना निकले। इसको आप थोड़ी देर के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं ताकि ये बहुत अच्छे से सेट हो जाए। अब हम क्या करेंगे, इस मिक्सचर की Triangle शेप काट लेते हैं और वहाँ पर मैंने गैस पे अपना तेल रख दिया था। हमारा तेल जो है गर्म हो गया है। ये देखिए कितने अच्छे से बनके सेट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इन्हें एक एक करके अपने गर्म तेल में डालेंगे और अपने गैस को मीडियम पे रखेंगे, ज़्यादा तेज़ नहीं करेंगे। अगर तेज़ गर्म तेल में डालेंगे तो ये अंदर से थोड़े कच्चे रह जाएँगे, बाहर से तो हो जाएँगे, इनका कलर आ जाएगा। ये देखिए बिल्कुल ब्राउन हो गए हैं, कितना सुंदर कलर आया है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनते हैं। एक बार ज़रूर बनाएं, आपके बच्चों को बहुत ही टेस्टी लगेंगे। अब हमारे सारे ट्रायंगल्स जो बन के तैयार हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करना ना भूलें।